चलो 7th august के पेपर के डाउट्स करते हैं। तो ये डाउट्स है 2, 9, 21, 24, 34, 35, 37 एंड 41, राइट। चलो तो सेकेंड क्वेश्चन क्या है, व्हेन ड्रॉप्स कोएलेस तो क्या होता है, उसका टेम्परेचर बढ़ता है कि टेम्परेचर कम होता है। अगर ड्रॉप्स कोएलेस हो रहे, ड्रॉप्स बहुत सारे ड्रॉप्स कोएलेस होके बड़ा ड्रॉप बन रहा है, तो ओवरऑल सरफेस एरिया क्या होता है, कम होता है। ओवरऑल वॉल्यूम तो उतना ही रहता है, मास उतना ही रहता है, लेकिन ओवरऑल सरफेस एरिया क्या होता है, कम होता है। सिंगल छोटे छोटे ड्रॉप्स है तो एरिया बड़ा रहता है, वो एक साथ होने के बाद एक ही ड्रॉप का एरिया और ये छोटे छोटे ड्रॉप्स का, सब ड्रॉप्स का मिला के एरिया, तो बड़े ड्रॉप का एरिया कम रहता है। तो एरिया कम मतलब एरिया का अंदर जो एनर्जी स्टोर्ड है, एरिया के अंदर जो एनर्जी स्टोर्ड है वो भी कम हो जाएगा। तो जब ड्रॉप्स छोटे छोटे थे तब बहुत उसमें एनर्जी था, कोएलेस होने के बाद इसके एरिया में कम एनर्जी है, तो बचा हुआ एनर्जी जाएगा किधर, इधर एनर्जी ज्यादा था, इधर एनर्जी कम है अभी कोएलेस होने के बाद सरफेस एनर्जी, तो बचा हुआ एनर्जी जाएगा किधर, तो that remaining energy is used to increase the temperature of the drop. तो when small small drops coalesce and big drop formation happens, temperature of big drop increases. Okay, then question number 9 में वर्क निकालना है। वर्क मतलब क्या रहता है, एरिया इनटू सरफेस टेंशन। तो सरफेस टेंशन जो है यहाँ पर मैंने पुट किया है, एरिया 2 टाइम्स लेने का, क्योंकि हर टाइम फिल्म जब बनता है तो फिल्म का एरिया दो रहता है, एक ऊपर का एरिया एक नीचे का एरिया। तो जितना भी एरिया दिया है उसको ten raise to minus four से मल्टीप्लाई किया है मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करने के लिए, और 2 ऊपर का एरिया और नीचे का एरिया, इसलिए 2 लेने का, तो आंसर आता है। क्वेश्चन नंबर 21 में क्या है, ऐसा एक, अ, प्लेट है मेटालिक और नीचे यहाँ पे ऑयल है 2 मिलीमीटर का थिक, इसको फोर्स लगाया इतना तो वो भागना चालू करता है विद दिस मच वेलोसिटी, तो हमको विस्कोसिटी निकालना है। तो फोर्स एरिया विस्कोसिटी का ये वाला रिलेशन है। तो फोर्स कितना लगाया 0.1, विस्कोसिटी कितना है वो निकालना है, एरिया कितना, जिस प्लेट के ऊपर फोर्स लगाया है, जिस प्लेट को भगाना है उसका एरिया, तो उसका एरिया दिया है वो इधर पुट किया। डीवी चेंज इन वेलोसिटी, किस चेंज इन वेलोसिटी मतलब ये नीचे का सरफेस और ये ऊपर का प्लेट, इनके बीच में वेलोसिटी का डिफरेंस कितना है। तो ये नीचे का सरफेस जीरो वेलोसिटी पे है, ये प्लेट का वेलोसिटी इतना दिया है, तो डेल्टा we कितना है, ऊपर का प्लेट और इसके बीच में वेलोसिटी डिफरेंस, तो वो 1 है, तो 1 into ten raise to minus two लिखा है मैंने, और divided by delta x, delta x मतलब डेल्टा we किनके बीच में, ये लेयर और ये लेयर, इनके बीच का डेल्टा we हमने लिखा है, ये वाला लेयर ऊपर का मेटल प्लेट और नीचे का ये फ्लोर, इनके बीच में डेल्टा we लिया है, तो उनके बीच का ही डिस्टेंस चाहिए रहता है, उनके बीच का ही डीएक्स चाहिए रहता है, तो डीएक्स कितना है 2 मिलीमीटर, तो इसको सॉल्व करो आंसर आता है। देन क्वेश्चन नंबर 24 में क्या होता है, दो स्टोन्स ऊपर से गिरते हैं, और उनका मोमेंटम का रेशो हमको फाइंड आउट करना है। तो पहले का मोमेंटम अपॉन दूसरे का मोमेंटम, ये रेशो। तो पहले का मास कितना है, तो वॉल्यूम इंटू डेंसिटी लिखा, स्टोन स्पेरिकल दिया है तो इसलिए स्फीयर का वॉल्यूम लिया। दूसरे का मास तो उसका भी वॉल्यूम इंटू डेंसिटी लिया, दोनों का डेंसिटी मैंने सेम दिया लिया है, into velocity one upon velocity two. तो वेलोसिटी ये टर्मिनल वेलोसिटी पहले वाले का, ये we to terminal velocity दूसरे वाले का। तो टर्मिनल वेलोसिटी का ये फॉर्मूला है, तो टू बाय नाइन तो कांस्टेंट है, जी दोनों स्फीयर के लिए सेम रहेगा, ईटा भी दोनों स्फीयर के लिए सेम रहेगा, एयर का ईटा मतलब ये विस्कोसिटी, रो स्फीयर का माइनस सिग्मा एयर का, जिस फ्लूइड में वो गिर रहा है, मतलब एयर में गिर रहा है ना स्टोन्स, तो सिग्मा एयर का लेने का। तो ये भी कांस्टेंट है दोनों स्फीयर्स के लिए। तो फर्क किधर आता है, आर में फर्क आता है। तो वेलोसिटी इज प्रोपोर्शनल टू क्या आता है, आर स्क्वायर. तो इधर वेलोसिटी है, इधर आर वन स्क्वायर आएगा, इधर दूसरे का वेलोसिटी तो इधर are to square. तो R one raise to five upon R two raise to five आता है। तो R one by R two ratio दिया है, उससे हम लोग निकाल सकते हैं वो R one upon R two raise to five कितना आता है, तो one upon thirty two. Question number thirty four में क्या है, यहाँ का इस सरफेस का टेम्परेचर दिया है थर्टी, मतलब स्किन का। स्किन के बाद में आता है वेस्ट, वेस्ट मतलब बनियान। तो ये स्किन का टेम्परेचर है थर्टी है, यहाँ पे वेस्ट है, वेस्ट और आ, ये क्या है शर्ट, शर्ट के बीच में टेम्परेचर है ट्वेंटी फाइव और शर्ट और कोट इनके बीच में टेम्परेचर है ट्वेंटी। तो इधर से जितना हीट फ्लो होगा इधर, उतना ही इधर से इधर हीट फ्लो होगा। तो हीट फ्लो का रेट यहाँ पर जूल्स पर सेकेंड और यहाँ पर जूल्स पर सेकेंड दोनों क्या चाहिए सेम। तो क्या फॉर्मूला रहता है joules per second, heat flow कैसे निकालेंगे, delta T upon R one. Heat flow कैसे निकालने का रहता है, delta T upon R one. तो टेम्परेचर डिफरेंस कितना है, थर्टी है, ट्वेंटी फाइव है। तो temperature difference thirty minus twenty five upon R one मतलब ये इस लेयर का रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या है, एल अपॉन के। रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या है, एल अपॉन के। एल मतलब ये कितनी लेंथ जाना है, हीट को कितना लेंथ ट्रैवल करना है, तो एल अपॉन के वन इसका कांस्टेंट कंडक्टिविटी कांस्टेंट अपॉन उसका area A one is equal to, इधर हीट ट्रांसफर उतना ही होना चाहिए, इक्विलिब्रियम है, टेम्परेचर यहाँ पे यहाँ पे बीच में और इधर मेंटेन है, तो मतलब इधर जितना हीट फ्लो हो रहा है इधर भी उतना ही हीट फ्लो होगा। तो इधर का delta T 25 minus twenty two upon यहाँ का रेजिस्टेंस एल अपॉन के, तो इधर का एल मतलब इसका थिकनेस, हीट ट्रांसफर, हीट भागता है ना, तो हीट को कितना लेंथ कवर करना है दोनों सरफेसेस के बीच में, हीट को कितना लेंथ कवर करना है वो लेंथ रहता है एल अपॉन के ए। इसका ये शर्ट का के अपॉन ए, तो एरिया सेम है क्योंकि शर्ट जितना एरिया का है उतने ही एरिया का वेस्ट है, तो एरिया एरिया कैंसिल, वेस्ट का थिकनेस और शर्ट का थिकनेस मतलब यहाँ पे एल है वो, तो वो भी सेम दिया है, कैंसिल। तो जो बचता है उसको सॉल्व करो तो के वन अपॉन के टू मिलता है। सिमिलरली क्वेश्चन नंबर 37 भी वैसा ही है। देखो यहाँ पे 100 डिग्री टेम्परेचर है, यहाँ का टेम्परेचर निकालना है और यहाँ का टेम्परेचर 0 डिग्री है। इधर का के वन टू है, इधर का के one two S two three दिया है, मैंने 2 ही पकड़ा इसको तो ये 3 आएगा। तो यहाँ पे हीट फ्लो कितना है, 100 minus T upon L upon K A, 100 minus T इधर, इधर का हीट फ्लो और इधर का हीट फ्लो सेम रहेगा, तो 100 माइनस टी अपॉन एल कितना लेंथ है, एल अपॉन के कितना है, 2 इंटू ए एरिया। तो इसका एरिया इसका एरिया सेम है, रेडियस और लेंथ सेम दिया है। यहाँ का temperature difference T minus zero upon L upon K A, L इधर भी एल ही है, के थ्री है और एरिया ए, दोनों का एरिया सेम है, डायमीटर सेम दिया है, तो सब कैंसिल होगा, सॉल्व करो, आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 35 भी वैसा ही है, कॉपर है, ब्रास है, ऊपर का टेम्परेचर 0 है, नीचे का टेम्परेचर 100 है, तो बीच का टेम्परेचर निकालना है। यहाँ का के वन है, इधर का के फोर है, तो बीच का टेम्परेचर मैंने टी पकड़ा है, वापस से वही फॉर्मूला यूज करा है, ये तुम लोग देखो समझ में आ जाएगा। सेम है, अ, 34 और 37 जैसा ही है, सेम है। देन क्वेश्चन नंबर क्या है, शायद ये 41 है, ठीक है। चलो तो यहाँ पर एक स्पीयर है, एक मिनट, चलो यहाँ पर एक स्पीयर है, उसका एमिसिविटी दिया है, एरिया दिया है, टेम्परेचर दिया है और सराउंडिंग का टेम्परेचर, वो बॉक्स का मतलब सराउंडिंग का टेम्परेचर 27 दिया है। तो कितना हीट लॉस होगा, तो हीट लॉस्ट मतलब joules per unit area per unit second, joules upon कितना जूल्स का लॉस हुआ, कितना हीट लॉस हुआ per unit area per unit second, तो इसका ये फॉर्मूला रहता है। तो ई एमिसिविटी डाला यहाँ पे, सिग्मा का वैल्यू डाला, टेम्परेचर ये स्फीयर का कितना है वो यहाँ पर डाला केल्विन में, और सराउंडिंग का टेम्परेचर केल्विन में डाला, तो ये आता है आंसर। ये क्या है, joules lost per unit area per unit second, लेकिन टोटल जूल्स लॉस्ट वहां पे पूछा है joules lost per unit second, तो इसलिए एरिया से मल्टीप्लाई करने का, joules lost per unit second चाहिए। ये क्या है, ये क्या है, ये जो आंसर यहाँ पे मिलेगा वो क्या है, joule lost per unit area per unit second है, वो हमको चाहिए पर यूनिट सेकेंड बस, पर यूनिट एरिया नहीं चाहिए। तो एरिया से मल्टीप्लाई किया तो इतना आंसर आता है। थोड़ा क्या क्या है कैलकुलेशन में मैंने 5.6 लिया था, तो 5.67 ले लोगे तुम लोग तो यहाँ पे बराबर 182 आंसर आता है, ऑप्शन सी।